नमस्कार, आप देख रहे हैं big fight live और आपके साथ में विजेंद्र सोलंकी। नोखा के जसरासर में आज जो तस्वीर नजर आई, विश्लेषण के साथ हर क्षण सवाल यही था कि क्या कांग्रेस में अनेकता में एकता की यही तस्वीर है और क्या हम साथ साथ हैं? ये वाली फीलिंग कांग्रेस कार्यकर्ताओं में आने लगी है और हमारे नेता साथ आ रहे हैं, ये फीलिंग आने लगी है। आज भी अलग अलग नारेबाजी करने की जगह अब कांग्रेस के पक्ष में नारेबाजी करें, क्या ये भी फीलिंग कार्यकर्ताओं में आने लगी है? सवाल यह भी कि क्या Rameshwar Dudi और मुख्यमंत्री गहलोत के बीच की नाराजगी दूर हो चुकी है और चुनावी साल में हाथ की अलग अलग अंगुलियों की तरह अलग अलग दिखने वाले नेता एक हाथ की तरह दिखाई देने लगे। क्या Rameshwar Dudi उस संदेश को देने में सफल हो गए जो वो देना चाहते थे, और क्या मुख्यमंत्री गहलोत, प्रभारी रंधावा वो भी उस संदेश को देने में सफल हो गए जिसके लिए वो बीकानेर गए थे? सच्चाई यह भी है कि इस सम्मेलन में मुख्यमंत्री, प्रभारी, प्रदेश अध्यक्ष समेत दर्जन भर मंत्री पहुंचे, कई दर्जन विधायक पहुंचे, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा पहुंचे। कुल मिलाकर डूडी की ताकत दिखी और इसको कांग्रेस की ताकत दिखाने की मजबूत कोशिश की गई। लेकिन क्या सच में कांग्रेस के नेता और उनके कार्यकर्ता कह सकते हैं कि हम साथ साथ हैं, क्योंकि हमारे नेता साथ नजर आ रहे हैं? आज बात इसी मुद्दे पर। एक पुरानी कहावत है कि अगर किसी को टूटने से बचना है तो एकजुट कर लिया जाए, एकजुट हो लिया जाए। तो क्या वाकई में कांग्रेस एकजुट होने की स्थिति में आ गई और रंधावा जो कह रहे थे कि पंजाब नहीं बनने देंगे, क्या उसी राह पर राजस्थान को एकजुट करने में वो सफल हो रहे हैं? आज बात इसी मुद्दे पर और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस प्रवक्ता आर सी चौधरी जी, हमारे साथ मौजूद हैं पूर्व विधायक बीजेपी के वरिष्ठ नेता मदन राठौड़ जी। आर सी चौधरी जी, शुरुआत आपके साथ सर, क्या साथ साथ हैं, साथ साथ नजर आ रहे हैं या हकीकत में साथ साथ हो चले?
विजेंद्र जी, मैं कहना चाहूँगा कि कांग्रेस पार्टी के जो तमाम जो नेता हैं, इससे पहले भी चाहे दो हज़ार अठारह का चुनाव हो, उस चुनाव के बाद में उपचुनाव हो, इस बात को लेकर सदैव और गाय बगाए भारतीय जनता पार्टी और विपक्षी दल जिसे विपक्षी जिम्मेदारी दी थी वो विपक्ष के मुद्दे उठाने में नाकाम रही, लेकिन तमाम इसी तरह के आरोप लगाती रही। लेकिन कांग्रेस का हर नेता, हर कार्यकर्ता जब कांग्रेस की बात होती है सदैव एक साथ खड़े हुए नजर आए।
कांग्रेस का कार्यकर्ता अपने विचारधारा के प्रति प्रतिबद्ध है, वो प्रतिबद्ध है राजस्थान के आठ करोड़ जनता के उन मुद्दों के प्रति भी जिसको कहीं ना कहीं असहमति की जो बात होती है मुद्दों को लेके, उसे एक मनभेद के तौर पे दिखाया जाता है। मैं कहना चाहूँगा कि कांग्रेस पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है, अपनी जनता की आवाज़ को चाहे सदन में उठाना हो चाहे कहीं पे नेतृत्व के सामने उठाना हो, निश्चित रूप से कई बार कहते हैं, लेकिन जब जब जरूरत पड़ी है।
जी अच्छा, लेकिन कई बार तो ये भी होता है तो सर नेतृत्व तो जयपुर में होता है और आपके विधायक कहीं और होते हैं।
हाँ विजेंद्र जी, ये होता है क्योंकि कई बार जब प्रभारी महोदय के सामने वो अपने अपनी तमाम बात कह के जाते हैं, पूर्व निर्धारित कार्यक्रम होते हैं, कई बार आकस्मिक भी कार्यक्रम हो जाते हैं। इसलिए जो भी हमारा पार्टी का प्रदेश का नेतृत्व है, राष्ट्रीय नेतृत्व है, हमारे जो प्रभारी हैं उनके वो संज्ञान में लाके उनकी अनुमति के साथ में निश्चित रूप से अगर वो कहते हैं तो वो दूसरे कार्य में भी जिम्मेदारी दी जाती है।
जी ठीक है। अच्छा ये बताइए, क्योंकि राजस्थान वो इकलौता प्रदेश है जहां मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कृषि बजट अलग से लेकर आए। उन्होंने बाकायदा एक पुस्तिका भी दी थी जिसमें बताया था कि भाई पूर्ववर्ती सरकार के चार साल में किसानों के लिए क्या हुआ और हमने चार साल में क्या किया। अब मेरा सवाल यह है दरअसल कि क्या इस किसान सम्मेलन में मुख्यमंत्री के कामों को Rameshwar Dudi ने इनकैश कर लिया है या Rameshwar Dudi ने जिस तरीके से सम्मेलन किया उसको कांग्रेस ने इनकैश कर लिया है?
मैं कहना चाहूँगा कि निश्चित रूप से आपने इस बात का जो जिक्र किया कि हमने किसानों के लिए क्या किया, इस देश की जो सबसे बड़ी आबादी है, जो देश का अन्नदाता है, चाहे वैश्विक महामारी का दौर हो या किसी भी अन्य परिस्थितियां हो, इस देश की जो रीढ़ की हड्डी है वो कहीं ना कहीं निखर के आता है। किसान के मुद्दे पे इससे पहले भी विपक्षी दल है, उन्होंने भी चर्चा की। दो हज़ार बाईस के अंदर उसकी आमदनी दुगुने करने का भी प्रलोभन दिया गया, लेकिन किसान के लिए माननीय मुख्यमंत्री की एक सोच थी कि किस प्रकार से दूसरे राज्यों की सरकारें हैं, किस प्रकार से केंद्र है, वो प्रेरित हो और संज्ञान ले। उन्होंने सेपरेट बजट किया और वो बजट एक ऐतिहासिक बजट के तौर पर था और बहुत सी उन्होंने जो चीजें कही वो देश के अंदर पहली बार राजस्थान के अंदर नजर आई।
जी
उन्होंने आज अपने उद्बोधन में भी उस बात का जिक्र किया है किस प्रकार से जो केंद्र की सरकार ने रेलवे का बजट है वो मिला दिया और जो राजस्थान की परियोजनाएं थी उन्हें हादसे पे धकेल दिया गया। मुख्यमंत्री जी ने ना सिर्फ बजट को अलग से पेश किया, उन्होंने तथ्य और आंकड़े रखे कि कृषि के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कृषि के विद्युत कनेक्शन। भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में चार साल के अंदर एक लाख सतहत्तर हजार दो सौ छब्बीस विद्युत के कनेक्शन दिए गए, जबकि राजस्थान की सरकार अशोक गहलोत जी के नेतृत्व में तीन लाख सत्ताईस हजार चार सौ उनसठ चार साल के अंदर दिए गए।
जी
उसके बाद में जो दिए गए हैं वो अलग हैं। सबसे बड़ी दिक्कत है कि जो आवारा जो पशु हैं उसकी फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, उसके लिए फेंसिंग के लिए जो सरकार ने अनुदान दिया, भारतीय जनता पार्टी के शासन में दो लाख मीटर की फेंसिंग हुई खेतों के, राजस्थान की सरकार में, कांग्रेस सरकार में, गहलोत सरकार में छब्बीस लाख चौवन हजार मीटर की, उनसे करीब तेरह गुना ज्यादा।
जी
इसी प्रकार जो अनुदान है, कृषि बीमा का हो, फसल का हो, कृषि अनुदान पे हो, चाहे सिंचाई के लिए आई जी एन पी की इनर लाइनिंग का काम हो, तमाम जो काम inner lining Bharatiya Janata party के शासन में जीरो हुई, पानी वेस्टेज हो जाता था, टेल पे पानी नहीं पहुंच पाता था।
जी
मुख्यमंत्री जी के कार्यकाल में एक सौ आठ किलोमीटर की आई जी एन पी की और सिरहंद फीड की।
ठीक है, मैंने इसीलिए तो सवाल किया सर, मैं अपने सवाल पर वापस लौट रहा हूं। जो ये योजना है इनके दम पर Rameshwar Dudi ने किसानों को एकजुट करके अपनी ताकत दिखा दी है, या Rameshwar Dudi ने जो ताकत दिखाई है उसको कांग्रेस ने वहां पहुंचकर इनकैश कर दिया है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी है वो किसानों की एक अपील के तौर पर नजर आती है। Rameshwar Dudi एक किसान नेता हैं, चाहे govind dotasara जी हो एक किसान के नेता हैं, उनके ऊपर राजस्थान की जो किसान है कम्युनिटी है वो बात करते हैं कि निश्चित रूप से हमारी आवाज़ को मुखर करेंगे।
जी
उनके एक बुलावे पे लाखों की तादाद में अगर किसान वहां पे पहुंचते हैं और अगर उनकी अदालत में लेखा जोखा रखा जाता है तो निश्चित रूप से उन्हें इस बात का गर्व महसूस होता है कि राजस्थान की जो नजीर है क्यों नहीं देश के अंदर जाए, राजस्थान के किसानों का जो बिगुल है वो हिंदुस्तान में बुलंद हो।
जी जी ठीक है, मदन राठौड़ जी हमारे साथ हैं और बार बार मुस्कुरा रहे हैं। मदन राठौड़ जी, अपनी मुस्कुराहट की वजह बताइए सर, मुस्कुराते हुए अच्छे लगते हैं, इसलिए मुस्कुरा रहे हैं कि कांग्रेस साथ दिखाई दे रही है?
नहीं, मैं इसलिए मुस्कुरा रहा था कि आर सी चौधरी साहब से आप पूछ क्या रहे हैं और वो जवाब क्या भाषण दे रहे हैं, ये समझ में नहीं आया। इरिलेवेंट टॉक वो करते जा रहे हैं और कहाँ की योजनाएं बता रहे हैं। आपने पूछा कि किसने हाईजैक कर लिया, किसने अपना मतलब Rameshwar Dudi ने इस हाईजैक कर लिया या कांग्रेस ने हाईजैक कर लिया ना, पता नहीं कहाँ की बात ये ले, ले जाते जा रहे हैं।
Rameshwar Dudi भी कांग्रेस में ही है सर, बाहर नहीं है कांग्रेस से।
तो आप एक बात बताऊं मैं आपको, Rameshwar Dudi जी ने अशोक गहलोत जी के जब वो आर सी ए के चुनाव थे ना दो हज़ार उन्नीस में, तब इनके बीच में आपस में जो खींचतान चली, वैभव गहलोत को उम्मीदवार बनाया था, तो उन्होंने कहा कि ये धृतराष्ट्र है अशोक गहलोत।
जी जी
ये बात ये आर सी चौधरी साहब भूल रहे हैं, इनको ये पता नहीं है, मैं याद दिला दूं इनको, दो हज़ार उन्नीस में आर सी ए के चुनाव में गहलोत को धृतराष्ट्र बताया था डूडी ने। फिर दो हज़ार इक्कीस में कैसे समझौता करने के काम किया, ये हमेशा पायलट के समर्थक रहे और ये कैसे कांग्रेस एकजुट बता रहे हैं। पायलट को तो वहां बुलाया नहीं, पायलट के साथ में और कितने लोग चले गए थे, क्या हो गया था, किसने नकारा निकम्मा कहा, ये सब ये यानी आर सी चौधरी साहब कहाँ भटकते जा रहे हैं।
जी। अच्छा, एक बात बताइए मदन राठौड़ जी, अगर इस हिसाब से अगर गुटबाजी आप मानेंगे तो सालासर में एक सभा हुई, वहां बहुत से नेता नहीं पहुंचे थे, उसी दिन यहां पर प्रदर्शन रख लिया गया था। कमाल की बात यह है कि जो प्रदर्शन में पहुंचे वो वहां नहीं पहुंच रहे थे।
नहीं नहीं, प्रदर्शन के बाद में अधिकांश लोग वहां पहुंचे जिनको वहां, तो ये वो जन्मदिन था, मेरी बात सुनिए, वो जन्मदिन था, जन्मदिन मनाया था, उसमें कौन पहुंचता है, जो पहुंचे, नहीं पहुंच पाए नहीं पहुंच पाए, लेकिन ये तो सम्मेलन था, किसान सम्मेलन, और वो भी पायलट समर्थक डूडी का, और डूडी ने पायलट को अंगूठा दिखा दिया, दो मतलब एक प्रकार से छोड़ दिया उसका दामन और चले गए गहलोत खेमे में।
नहीं नहीं, आप जान रहे हैं मैं इधर इशारा किधर कर रहा हूं सर, बयान तो आपकी तरफ से भी इतने ही आते हैं। जी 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 जी
ये आपको पता है कि दो हज़ार इक्कीस में डूडी जी को कृषि उद्योग विकास बोर्ड का चेयरमैन बना दिया था।
जी
अब ये क्या है, कहाँ रह गया पायलट फैक्टर? क्या इसको मतलब उस फैक्टर को कमजोर करने के लिए गहलोत साहब ने एक ये
नहीं सर, मैं तो ये पूछ रहा हूं, आप बहुत अच्छा विश्लेषण कर रहे हैं कांग्रेस को लेकर, आपने अच्छी पढ़ाई की होगी कांग्रेस को लेकर, लेकिन मेरा सवाल यह कि इसका बीजेपी पर इंपैक्ट क्या होने वाला है?
नहीं नहीं कुछ नहीं होना है,
अगर वहां एक लाख के आसपास किसान इकट्ठे हो गए, क्या इसका बीजेपी पर कोई असर नहीं?
नहीं नहीं कोई असर नहीं है। देखिए कांग्रेस तो आपस में लड़ेगी या आपस में एकजुट नहीं।
अरे सर, अब वो एकजुट हो रहे हैं, लड़ने का दौर पीछे जा रहा है।
अब देखिए मैं आपको एक बात, एक मिनट एक मिनट सोलंकी जी, आज गोविंद गोविंद राम ने, जो गोविंद राम मेघवाल है, उसने वहां पर वहीं हंगामा किया।
जी जी
कहां पर? उस सम्मेलन में वहां हंगामा किया जहां पर ये शहीद कालूराम मेघवाल की मूर्ति का अनावरण होने वाला था।
जी
वहां पर इसने कहा कि डूडी ने तो विश्वनाथ की सिफारिश की नोखा से मेरे सामने, कांग्रेस बीजेपी से सिफारिश करी। ये बात वहां गोविंद राम ने हाई कमान तक ये बात कही। ये क्या है?
जी।
ये तो इनके आपस में,
अच्छा, सच बताइए, ऐसा हुआ था क्या? आप तो उस वक्त उप मुख्य सचेतक थे, सच बताइए, हुआ था क्या ऐसा?
हाँ ये गोविंद राम ने, मैं तो बता ही रहा हूं आपको कि मैं तो मीडिया की और खबरों, आपकी खबरों के आधार पर कह रहा हूं। और ये गोविंद राम मेघवाल ने खुद ने कहा है कि मैंने ये हाईकमान तक पहुंचा दिया है और मुझे चुप रहने के लिए कहा गया है।
जी
ये भी बात सबके सामने। और ये चौधरी साहब जी की मजबूरी है। चौधरी साहब क्या है, कांग्रेस के प्रवक्ता, ये मजबूरी है, मजबूर हैं, ये अपने मन की बात नहीं कह पा रहे।
जी सर, नेता तो पार्टी के साथ सभी बंधे होते हैं, अब क्या ही करें, पीछे से कुछ बोलते हैं, आगे से कुछ बोलते हैं। देवेंद्र शास्त्री जी हमारे साथ हैं। देवेंद्र जी, भाई छह महीने पहले तक खबरें ये चला करती थी कि ये नाराजगी, ये नाराज हो गया, ये गुटबाजी है। क्या वाकई में एक सुखद संकेत हम इसको मान सकते हैं कि पार्टी के अंदर अंतर्द्वंद होता है, लेकिन कहते हैं ना कि जंग के मैदान में जब जाना है तो मतभेदों को दूर किया जाए, मनभेदों को दूर किया जाए, एकजुट हुआ जाए। क्या इस सम्मेलन को उस नजर से देख सकते हैं कि Rameshwar Dudi फिर से मुख्यमंत्री गहलोत के साथ दो हज़ार तेईस के लिए तैयार हो रहे
देखिए विजेंद्र जी, आपने जो ये विषय और जिस एंगल से आप डिस्कशन चला रहे हैं वो एक एक बात का संकेत है कि कांग्रेस के साथ जो गुटबाजी का दंश चल रहा है वो उसका पीछा नहीं छोड़ रही है।
हैं? जी
लेकिन ये भी सच है कि हाईकमान के दबाव में जो गुटबाजी चल रही है वो भी एकजुट होने की कोशिश कर रही है। लेकिन जो बातचीत, जो डिस्कशन और जो सम्मेलन के <clears throat> outcome है वो इस बात के संकेत हैं कि कांग्रेस इस गुटबाजी से मुक्ति इतनी आसानी से नहीं ले पाएगी।
जी
अभी भी जो चर्चा हो रही है, जो बातचीत हो रही है, वो आ, जो किसानों के इशू को छोड़ करके और जो अंदरूनी जो खींचतान है उस पर ज़्यादा कंसंट्रेट कर रही है। मुझे लगता है कि कांग्रेस को अभी और आ, शायद और कुछ कदम उठाने पड़ेंगे जिससे कि पब्लिक में एक मैसेज जाए कि कांग्रेस वाकई चुनावी तैयारी के तहत ये सब आयोजन कर रही है, लेकिन फिलहाल तो नहीं है।
जी
लेकिन एक बात मैं और कहना चाह रहा था,
अच्छा, इस आयोजन से इस आयोजन से मजबूत कौन दिखाई दिया आपको? पहला Rameshwar Dudi, दूसरा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, तीसरा कांग्रेस, कौन मजबूत दिखाई दिया?
देखिए डेफिनेटली विजेंद्र जी विजेंद्र जी डेफिनेटली देखिए, राजस्थान में आने वाले चुनाव में जो किसान पॉलिटिक्स है वो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और किसान जो फैसला करेंगे वो फैसला जो है प्रदेश में इम्प्लीमेंट होना है, इसमें कोई मुझे शक की आ, आ, कोई गुंजाइश नज़र नहीं आ रही है।
जी,
लेकिन सवाल यह है कि जो आप सवाल पूछ रहे हैं उसमें क्लियर है कि डूडी जी ने ये आयोजन करके एक तरह से संकेत दे दिया है कि किसान यानी कि अशोक जी को और किसानों के बीच में एक तरह का आ, हाँ वो जो है वो क्लियर कट दे दिया है।
ब्रिज का काम। जी
हाँ ये है कि आ, अशोक जी बहुत शातिर,
अच्छा, इसका यह भी संदेश हो सकता है कि साहब दो हज़ार अठारह में मैं नेता प्रतिपक्ष था, बीकानेर में आके आपने मेरी मर्जी के खिलाफ भी कई टिकट बांट दिए थे, नाराजगी हुई थी, अब देख लीजिए मेरी ताकत क्या है।
हाँ,
इस बार वैसा मत कीजिएगा।
लेकिन
मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि रंधावा जी ने मंच से कहा था कि चलिए जो हो गया वो हो गया, पिछले चुनाव में जो हुआ हुआ, अंदाजा उनको भी है कि क्या हुआ था।
जी लेकिन ये है कि अशोक जी बहुत शातिर पॉलिटिशियन हैं, वो इन हालात को यूटिलाइज करना जानते हैं और जो नेगेटिविटी है उसको डाइल्यूट करना जानते हैं।
जी जी ठीक है
तो आगे ये समझना चाहिए कि शायद कांग्रेस जो है इस समस्या से उबर सकती है अगर ज़्यादा एक्शन।
जी ठीक है। आरसी चौधरी जी, कम से कम ये कार्यकर्ताओं की टेंशन, क्योंकि आप भी एक कार्यकर्ता हैं, कार्यकर्ता के तौर पर ये टेंशन खत्म हो रही है कि भाई अब ये तय नहीं करना है कि किस नेता के नारे कहां लगाने हैं, सारे नेता एक साथ बैठ जाएंगे तो कांग्रेस के नारे लगा लेंगे, कंफ्यूजन ही दूर।
विजेंद्र जी, मैं आपकी भी बात का जवाब दूंगा, उससे पहले मैं भारतीय जनता पार्टी के जो नेता ने जो आरोप लगाए उनका जवाब देना चाहता हूं। आपके जो दर्शक देख रहे हैं उन दर्शकों को ये पता होना चाहिए कि ये भारतीय जनता पार्टी जो सदैव विभाजन की जो राजनीति कर, कर रही है, उनके पास में किसानों के लिए कहने के लिए कोई आंकड़े नहीं है। और इन आंकड़े जो मैंने आपके सामने रखे उनसे इनका विश्लेषण होना स्वाभाविक था, क्योंकि ये तो वो लोग हैं जिनके तीन काले कानून जो अध्यादेश के माध्यम से आए, उन अध्यादेश के माध्यम से आठ सौ किसानों को अकाल मौत के मुंह में जाना पड़ा था। किस प्रकार से इनके नेता किसानों की नुमाइंदगी कर सकते हैं, किस प्रकार से बात कर सकते हैं? इसलिए भारतीय जनता पार्टी के नेता सिर्फ कांग्रेस में बिखराव की बात करेंगे। इनके अंदर बारह मुख्यमंत्री हैं बने हुए घूम रहे हैं, अलग अलग जगह पे घूम रहे हैं। जो प्रदेश अध्यक्ष बनाए वो कहते हैं पोस्टर की बात बंद कर दीजिए, होर्डिंग की बात बंद कर दीजिए, तमाम बातें बंद कर दीजिए। निश्चित रूप से विजेंद्र जी, मैं कहना चाहूंगा कि निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी के अंदर अलग अलग नेताओं के मुद्दों को लेकर भिन्नता रही है, वो बेबाकी से मुखर होकर बोले हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी का जो कार्यकर्ता है या नेता है उसकी एक प्रतिबद्धता है विचार के साथ में, उसकी प्रतिबद्धता है राजस्थान की आठ करोड़ जनता के साथ में और देश की एक सौ चालीस करोड़ जनता के साथ में।
जी नहीं नहीं, मैं वही तो कह रहा हूं, जो व्यक्ति के प्रति उसकी प्रतिबद्धता थी वो काफी हद तक दूर की गई है क्या, मैं ये पूछ रहा हूं।
हाँ, निश्चित रूप से निश्चित रूप से विजेंद्र जी, जब जनता की अदालत में जाना है तो वहां पे व्यक्तिगत प्रतिबद्धता से ज्यादा जवाबदेही ये होती है कि जो हमने जनता के बीच में जो वादे करके आए थे, अगर हमें किसान के मुद्दे पे बात करनी है, युवा के मुद्दे पे बात करनी है, महंगाई के मुद्दे पे बात करनी है, तो इन मुद्दों पे हम जवाब क्या दें।
जी
इसलिए हमारे पास में कांग्रेस का कार्यकर्ता प्राउडली किसी भी जगह पे जाके ये योजनाओं का जिक्र कर सकता है, जिसे राजस्थान पूरे देश में नजीर पेश करेगा। भारतीय जनता पार्टी के नेता सिर्फ टीवी पे बैठ के विभाजन की राजनीति करेंगे, ये ध्रुवीकरण की राजनीति कर सकते हैं, ये मुद्दों आधारित राजनीति नहीं कर सकते। पच्चीस सांसद हैं, ये कहें कि किसानों के लिए इन्होंने क्या किया, किसानों की आवाज को कब मुखर किया, कब किसान के लिए संसद के अंदर बोले, कब इन तीन काले कानूनों का विरोध किया। निश्चित रूप से इस देश का अंदाता
चलिए ठीक है, मदन राठौड़ जी जवाब दे देंगे, लेकिन सर आप दो हज़ार उन्नीस का कांग्रेस का लोकसभा का घोषणा पत्र पढ़िएगा आरसी चौधरी जी, उसमें आपको बाकायदा इन तीनों कानूनों का जिक्र मिल जाएगा कि अगर हमारी सरकार आई तो इन कानूनों को हम लोग लागू करेंगे। यह आपके ही घोषणा पत्र में है सर।
विजेंद्र जी विजेंद्र जी मैं कहना चाहूंगा कि देश की जो संसद है वो देश की आवाज है, एक सौ चालीस करोड़ लोगों का
जी
अरे ये
प्रतिनिधित्व है। उस
जी
ये पढ़ते नहीं है
देश की संसद के अंदर वो डिबेट करते हैं, अगर वहां पे बहुमत से अगर पास होता तो निश्चित रूप से वो चर्चा करते, लेकिन कॉर्पोरेट जो ऑफिस है उसके अंदर अध्यादेश के माध्यम से अगर कानून थोपे जाते हैं, उससे पहले वेयर हाउस बन जाते हैं और किसानों को उद्योगपतियों को गिरवी रख दिया जाता है।
जी जी
ये देश कभी माफ नहीं करने देगा और किसी भी तरीके से होने नहीं देगा।
ठीक है मदन राठौड़ जी, मैं मूल सवाल पर वापस आता हूं सर। मेरा सवाल यह है कि जब हम कांग्रेस पर सवाल खड़ा करते हैं तो बीजेपी के अंदर भी यह देखना पड़ता है कि किरोड़ी लाल मीणा फिर से अकेले दिखाई देते हैं, जो आरोप वो पहले लगाते थे, आपके यहां भी नारे लगते थे सर, मुख्यमंत्री घेराव करने गए थे आवास का, किरोड़ी लाल मीणा गए, मुर्दाबाद के नारे किसी और के लगे थे, याद है सर?
जी। नहीं नहीं, आप आप एक बात बताऊं आपको, ये, ये किसानों के विषय में बात कर रहे हैं ना, मैं ये एक बात बताऊं, ये किसानों की बात कर रहे हैं तो मैं उसके बारे में भी थोड़ी बात कर लूं क्या, यदि आप इजाजत दें तो। अरे किसानों के साथ धोखा कांग्रेस ने किया है, दस हजार तक का कर्जा माफ करने की बात कही थी, एक रुपया
सर बोलिए ना।
अरे किसानों के हत्यारे क्या बात करेंगे?
माफ नहीं किया।
तीन तुम्हारे तीन काले कानूनों ने आठ सौ लोगों की हत्या कर दी, आप क्या बात करेंगे?
बेरोजगारों को भत्ता देने की बात कही थी, कोई भत्ता नहीं दिया। नौकरी देने की बात की थी, कोई नौकरी नहीं दी, केवल धोखा करने का काम किया है।
आपके नेता जाके किसानों की अदालत में चर्चा नहीं कर सकते, बात नहीं कर सकते, किसान के बेटे की आवाज मुखर नहीं हो सकती भारतीय जनता पार्टी के अंदर, क्या बात करेंगे राठौड़ साहब?
और ये कभी भी डिबेट में, ये देखिए डिबेट में भी ऐसे अनर्गल बीच बीच में बोल बोल करके और दूसरे की आवाज को रोकना चाहते हैं, तो क्या बात हो गई यार।
आप तो जवाब इस बात का दे दीजिए कि भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय के सामने क्या नारे लगते हैं, किसके मुर्दाबाद के नारे लगते हैं, किसके पोस्टर्स की चर्चा होती है, वो बता दीजिए।
कांग्रेस के लोग ऐसे ही हैं, ये लोग। आरसी चौधरी जी, आपकी हाइट कम हो रही है, जनता देख रही है। जब मेरे को बोलना है तो मुझे बोलने दीजिए ना, आप बोलने देना नहीं चाहते क्योंकि आपकी पोल खुल जाएगी, आपकी पोल खुल जाएगी।
राठौड़ साहब, आपके लिए संकट का समय है और मैं जानता हूं कि आप एक किस प्रकार से दो हज़ार अठारह के चुनाव में एक सजग नेता होते हुए भी आपकी टिकट काट दी गई थी, लेकिन आपको मुद्दों पे जवाब देना पड़ेगा।
अरे Rameshwar Dudi ने आज ही कहा है कि जाट सीएम बनाएंगे। अब आप कहाँ जाओगे, किस बिल में घुसोगे, आप कहाँ किसकी बात कर रहे हो आप?
अरे बिल में घुसने की जरूरत ही नहीं, हम जनता की अदालत में रहते हैं, जनता के बीच में रहते हैं।
आपको कुछ पता ही नहीं है, आप केवल ऐसी बातें करते हो, अनर्गल बातें करके और हावी होना चाहते हो, ये ठीक बात नहीं है।
बिल में घुसेगी भारतीय जनता पार्टी के लोग जो व्यक्ति वंदन में लगे रहते हैं, व्यक्ति के महिमा में लगे रहते हैं और प्रधानमंत्री को मर्यादा पुरुषोत्तम राम बताते हैं और वो बता के
कुछ मुद्दे की बात करो तो, तो समझ में आता है। और आरसी चौधरी जी, ऐसे आप चिल्लाते
एक मिनट
पद लेते हैं।
रहोगे तो जनता आपको देख रही है, जनता ये समझ रही है कि कौन बीच में व्यवधान उत्पन्न कर रहा है, कौन मुद्दे की बात कर रहा है।
आरसी चौधरी जी रुकिए सर। मदन राठौड़ जी, मदन राठौड़ जी, मदन राठौड़ जी, सर मुझे ही समझ में नहीं आ रहा कि आप दोनों क्या कह रहे हैं, जनता तो क्या ही समझ रही होगी।
आपके पास मुद्दे की बात तो है नहीं, पूछ रहे हैं कुछ, जवाब दे रहे हो कुछ।
मैं कह रहा हूं मदन राठौड़ जी, मदन राठौड़ जी, मदन राठौड़ जी, ठीक है मदन राठौड़ जी, सर जनता ये सवाल भी तो मदन राठौड़ जी पूछेगी कि दो हज़ार बाईस तक किसानों की आय दोगुनी करनी थी, हुई क्यों नहीं?
ऐसी बातें करना चाहते हो तो किसानों के मुद्दे पर मैं चर्चा करने के लिए तैयार हूं, आ जाइए ना मेरे साथ डिबेट के अंदर कि किसानों के साथ में कितना धोखा किया कांग्रेस ने। आज है किसानों को आज तक खड़ा नहीं किया।
मदन राठौड़ जी,
एम एस पी के बारे में कभी सोचा है क्या? एम एस पी बढ़ाने की बात हमने की है।
मदन राठौड़ जी, मैं कह रहा हूं मदन राठौड़ जी, आवाज आ रही है आप तक सर?
एम एस पी जी
जी मैं कह रहा हूं जनता तो यह भी पूछेगी ना भाई, किसान तो यह भी पूछेंगे कि दो हज़ार बाईस तक आय दोगुनी होनी थी, वो हो क्यों नहीं रही है?
एम एस पी बढ़ाया हमने सोलंकी जी, हमने M S P medium minimum support price हमने बढ़ाया। हमने किसानों को और आसान शर्तों पर और ऋण देने की बात कही हमने उनके, और मतलब कि किस प्रकार से उनको फसल अपनी अच्छी ले सकते हैं इसके बारे में योजनाएं हमने दी।
जी
किसान को बीमा किस प्रकार से मिलना चाहिए, कांग्रेस ने कौन सा बीमा दिया, हमने चिंता करी कि किसान की फसल उगने से लेकर के मंडी तक पहुंचे तब तक का बीमा करने का काम हमने किया।
सर, मैं आपसे पूछ रहा हूं सर, आप अपने क्षेत्र में जब जाते हैं तो क्या किसानों की आय दोगुनी हो गई है? क्या किसानों की आय दोगुनी हो गई सर?
हमने केवल और सीमा नहीं बांध दी केवल एक कि एक पर्टिकुलर, हमने देखिए पर्टिकुलर किसान की फसल का बीमा सुनिश्चित किया। ये क्या जानते हैं? कुछ भी नहीं जानते, ये पढ़ते
अरे
सर किसान की आय
तो हैं
अरे सुन लीजिए ना,
दोगुनी हो गई?
आते नहीं है, केवल कुछ भी बोल देना
सुन लीजिए, जवाब ले
ठीक है,
और केवल विषय कुछ
लीजिए,
एक मिनट एक मिनट।
हो पूछते क्या है,
देवेंद्र शास्त्री जी,
जी
जवाब कुछ और दे देते हैं।
देवेंद्र शास्त्री जी, अक्सर
ऐसे करके और
पूछ लीजिए, ले लीजिए,
हम देखते हैं कि रैलियां
हाईटेक
ले लीजिए।
रैलियां बहुत अलग होती हैं और रैलियों के बाद के समीकरण बहुत अलग होते हैं।
हल्का कोई हो ही
आज बहुत सी एकजुटता दिखाई देती है, लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि जैसे जैसे चुनाव की तारीखें नजदीक आती है और उसके बीच में एक एक वक्त होता है, वो वक्त होता है टिकट बंटवारे का।
नहीं। बात किसानों को छह हजार छह हजार रुपए की किस्तें किसने दी? नरेंद्र मोदी ने दी।
अक्सर नेताओं की नाराजगी उस टिकट बंटवारे के साथ दिखाई देती है।
घर बैठे किसान के खाते में पैसा पहुंचाया, ये हमने पहुंचाया। ये कांग्रेस ने रोकने की कोशिश की वो किसान को जो सम्मान निधि दी ना, किसान को सम्मान निधि हमने दी।
आपको लग रहा है कि ये जो एकजुटता इस वक्त है, इसमें उस सेटलमेंट को भी किया जाएगा कि भाई ठीक है, आप हमारे साथ, इतने लोग आपके साथ, इतनी टिकट आपके नाम?
ये क्या बात करते हैं, उन्होंने कुछ भी नहीं किया, केवल किसान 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 चिल्ला रहे हैं।
विजेंद्र जी, आ, जो चुनावी गणित है
बिजली है कहाँ? बिजली इनके पास में है नहीं, बिजली माफ कर देंगे,
जी
उसी उसी का एजेंडा जो है इन रैलियों में आप स्पष्ट देख सकते हैं कि
इतना यूनिट हम माफ कर देंगे, क्या कर देते
जी
कौन कितनी टिकट की किस तरह से दावेदारी कर रहा है। आप देखिए कि ये जो किसान रैली या सम्मेलन जो भी कुछ भी आयोजन हो रहे हैं, ये तीन जो कानून सेंट्रल गवर्नमेंट लेकर के आई थी और उसके बाद जो आंदोलन चला किसानों का और जो ज़मीनी आंदोलन चला, उसके बाद देश की राजनीति पूरी तरह से बदल चुकी है।
नहीं बोल।
वो अब आप आने वाले चुनाव में आपको पूरी तरह से दिखाई देगी। और ये जो आ, टिकट के बंटवारे की जो दावेदारी है वो उसी आधार पे तय की जा रही है कि देखिए किसान किसके साथ है और जिस जिसके साथ किसान है वो आ, टिकट में और चुनाव में ज़्यादा भागीदारी ले सकता है। यही इसकी आ, आ, कुल मिलाकर के दारोमदार इस पर चल रहा है।
जी
अब भारतीय जनता पार्टी के सामने एक संकट है। देखिए, इस मामले में तो आप कहेंगे कि किसानों के मामले में न तो कांग्रेस और ना ही भारतीय जनता पार्टी, किसी ने भी अपने वादे पूरी तरह से उस पर खरे नहीं उतरी हैं दोनों ही पार्टियां। सेंट्रल गवर्नमेंट ने थोड़ी सी अत्याचार ज़्यादा कर दिए हैं। तो सेंट्रल जो बीजेपी है उसको बहुत कड़ा संघर्ष करना पड़ेगा। हाँ, राजस्थान में कांग्रेस के लिए भी इतना आसान नहीं है और दावेदारी उसी की चल रही है कि किसान किसके साथ ज़्यादा आ रहे हैं, वो मुख्यमंत्री हो, उसको ज़्यादा टिकटें मिलें और उसका उसका ग्रुप जो है जितवा पार्टी को जितवाने में ज़्यादा सक्षम हो सकता है।
जी
इसी की दावेदारी चल रही है।
ठीक है। आरसी चौधरी जी, एक तरफ कांग्रेस कह रही है कि भाई मुख्यमंत्री के चेहरे के साथ चुनाव लड़ रहे हैं, अच्छा दूसरी तरफ आपको भी ध्यान होगा अभी महासम्मेलन हुआ था, जाट समाज का महासम्मेलन, उसमें इन्हीं Rameshwar Dudi जी ने कहा था कि जाट मुख्यमंत्री होना चाहिए और जाट मुख्यमंत्री हो। अब यह समझना बड़ा मुश्किल है कि वो सचिन पायलट के खिलाफ बयान दे रहे थे या मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के, या फिर मंशा रख रहे थे, जबकि उनको पता है कि भाई अगर कांग्रेस जीत गई तो मुख्यमंत्री कौन होगा।
विजेंद्र जी, मैं कहना चाहूँगा कि राजस्थान की आबादी है वो पैंसठ परसेंट से ज़्यादा कृषि पर आधारित है, किसान है और कोई भी जाति नहीं होती किसान। किसान वो है जो धरती का सीना चीर के और देश के लोगों का पेट भरता है। अशोक गहलोत स्वयं एक किसान परिवार से आते हैं, Rameshwar Dudi किसान से आते हैं, सचिन पायलट साहब हैं वो किसान से आते हैं। तमाम हमारे जो नेता हैं कृषि से जुड़े हुए और किसान नेता हैं, ये बात कहना चाहूँगा। कांग्रेस के अंदर कोई चेहरा नहीं। राजस्थान की जो योजनाएं हैं वो योजनाएं दुनिया के अंदर अलग अलग देशों की सरकारें उन योजनाओं का अध्ययन कर रही है, उन योजनाओं पे वो चर्चा कर रही हैं, उन योजनाओं का वो जिक्र कर रही हैं और भारतीय जनता पार्टी इन मुद्दों से ध्यान भटकाना चाहती है, इन मुद्दों पर चर्चा
जाट सीएम बनना चाहिए उसके बारे में बोलो ना, उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे हो? जाट सीएम बनना चाहिए डूडी ने कहा, ये बोलते क्यों नहीं हो?
जी
नहीं करना चाहती। आपने दो हज़ार बाईस का जिक्र किया, दो हज़ार बाईस में उन्होंने उनकी आमदनी दुगुनी नहीं की, लागत दुगुनी कर दी। जो दो हज़ार चौदह में छप्पन रुपये डीजल मिलता था, आज वो
एम एस पी किसने बढ़ाया?
आरसी चौधरी जी, मैंने
अरे
तिरानवे रुपये डीजल
सवाल ये
एम S P minimum
हो गया।
किया sir कि जो मांग उन्होंने दस दिन पहले उठाई थी, क्या उस मांग के साथ वो खड़े हैं इस सम्मेलन में, या इस सम्मेलन में खड़े होकर उन्होंने बता दिया कि वो किसके पीछे खड़े हैं?
support price किसने बढ़ाया? आप भूल रहे हो क्या? मिनिमम सपोर्ट प्राइस हमने बढ़ाया, किसान इंडिविजुअल फसल बीमा करने का काम हमने किया, आप किसकी बात कर रहे हो?
मैं ये कहना चाहूँगा, निश्चित रूप से जो आपने प्रश्न उठाया, हर व्यक्ति की हर कौम की मांग होती है, वो Rameshwar Dudi साहब ने भी रखी, लेकिन कांग्रेस के अंदर मुख्यमंत्री का फैसला विधायक दल करता है, विधायक दल के अंदर बहुमत के आधार पर होता है, इसलिए जो भी किया जाएगा वो विधायक दल की तय करेगा।
आज तक नहीं हुआ।
लेकिन तमाम जो नेता हैं वो किसान की जब आवाज़ आती है, किसान की जब मुद्दे की बात आती है, युवा की जब बात आती है, गरीब और वंचित की बात आती है, तो इस देश के अंदर किसान को या किसी को अन्यों को कांग्रेस ही नजर आती है।
अच्छा सच बताइए, वाकई में विधायक दल करते हैं, विधायक दल के अंदर होती है मुख्यमंत्री की बात? सच बताइएगा, पूरा इतिहास मैं उठा दूंगा फिर।
विजय विजय विजेंद्र जी, निश्चित रूप से आप उठाइए, जब से मैं राजनीति के अंदर हूँ, पचानवे से जब देख रहा हूँ, तमाम जो कोई भी हमने चेहरे को तौर पे कभी भी नहीं गए, हम हमारे मैनिफेस्टो के आधार पे गए, सरकार में जब थे तो लेखा जोखा के आधार पे गए, योजनाओं के आधार पे गए, और विधायक जो चुन के आए उन्होंने ही हमारा
जी जी
अच्छा क्या गया।
नेतृत्व का चयन किया और नेतृत्व तय किया।
जी इतिहास के पन्ने को सर किसी दिन और खंगाल लेंगे। शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए मदन राठौड़ जी, आपका भी शुक्रिया। देवेंद्र शास्त्री जी, आपका भी शुक्रिया। इसमें कोई दो राय नहीं है, अगर पार्टियां एकजुट होकर चुनाव लड़ती हैं तो उससे जनता को भी फायदा होता है, क्योंकि फिर पुरजोर तरीके से उनको समझ में आता है कि किसको चुनना है, किसको नहीं चुनना है और कंफ्यूज नहीं होना। नमस्कार।